Hey guys, welcome back to biology learning. कैसे हैं आप लोग? तो आज की इस वीडियो में sexdetermination humanbeings में कैसे होता है और दूसरा चीज ये कि evolution कैसे हुआ स्टार्ट या कैसे कैसे हुआ, तो उसके बारे में हम थोड़ा सा इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो जो भी नए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे लाइक कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसी लगी। और you can follow me on Instagram also and Telegram also. I will give the link in the description box. तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहला क्या कि हमने ये सब पढ़ लिया है, जिन्होंने ये सब देखना हो वो मेरी पहली वीडियो में देख सकता है, मैं उसकी भी लिंक डाल दूंगी, ठीक है। तो आज हमें ये चीज़ पढ़ना है कि sexdetermination जो है वो दूसरे दूसरे एनिमल्स में कैसे होता है या एनिमल्स में कैसे होता है उसके बारे में। तो डिफरेंट स्पीशीज जो है वो डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज जो है वो डिफरेंट स्ट्रेटेजी को यूज़ करते हैं इसके लिए। कुछ एनिमल्स जो हैं वो टेम्परेचर का यूज़ करते हैं, जिससे क्या होता है फर्टिलाइज्ड एग जो है वो फर्टिलाइज्ड हो जाता है और फिर वो वो डेवलप हो जाता है, वो एग्स जब डेवलप हो जाते हैं और फिर वो मेल और फीमेल में। और स्नेल्स जो है, स्नेल में ऐसा कोई जेनेटिकली डिटरमाइंड स्पेसिफिकली डिटरमाइंड नहीं है, या हम बोल सकते हैं कि स्नेल्स जो हैं वो अपने sex को चेंज कर लेते हैं क्योंकि वो उनके sex जो है जेनेटिकली डिटरमाइंड नहीं है। तो अब ह्यूमन ह्यूमंस में कैसे होता है, तो हमको मालूम है या हमें पता है कि humanbeing ह्यूमंस में कितने हैं, 23 पेयर्स होते हैं, 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है। तो उसमें से 22 पेयर्स जो हैं वो तो हमारे ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स कहलाते हैं, जोमल क्रोमोसोम्स कहलाते हैं, और जो एक बच गया 23 है ना, तो 22 पेयर्स तो ऑटोसोम हो गए, और जो एक बच गया 23 वाला वो हमारा क्या कहलाएगा, sex, sex chromosomes, ठीक है। वही हमारे को ह्यूमंस में बताता है कि कौन सा। अब वुमेन्स के पास जो होता है वो सिर्फ एक्स और एक्स पाया जाता है, यही सेक्स क्रोमोसोम्स होता है। लेकिन मेल्स के पास जो होता है उनके पास कौन सा सेक्स क्रोमोसोम्स है, एक्स भी है और वाई भी है। वुमेन्स के पास तो सिर्फ एक्स और एक्स ही है, वो भी एक्स की कॉपी, दो कॉपी एक्स की, लेकिन मेल्स के पास एक्स भी है और वाई। तो जब भी रिप्रोडक्शन होता है, तो जब भी रिप्रोडक्शन होएगा और इनहेरिट, तो मदर से सिर्फ क्या चांस है, एक्स ही आप आना पॉसिबल है, वाई तो आ ही नहीं सकता क्योंकि मदर के पास तो वाई है ही नहीं, तो वो आएगा कहाँ से। तो मदर से सिर्फ क्या आ सकता है, एक्स ही आ सकता है। लेकिन फादर से जो है वो पॉसिबिलिटी है, पॉसिबल है कि वो एक्स भी आ जाए और वाई क्रोमोसोम्स भी आ जाए। तो अगर मान लो कि फीमेल से तो एक्स ही आएगा, ठीक है, और अगर उस टाइम पे फादर से जो है वो एक्स आ गया तो डबल एक्स हो गए, एक मेल मदर से आ गया, एक फादर से आ गया, तो क्या बन जाएगा, गर्ल हो जाएगा। लेकिन अगर मदर से तो एक्स ही आना है, अगर फादर से वाई आ गया तो वो क्या बन जाएगा, बॉय बन जाएगा, ठीक है। तो ये है। अब अगर हम इस पिक्चर में देखें तो यही बता रखा है, मदर के पास क्या है, ओवा ही होता है, मदर के पास एग ही है, तो वो क्या दे सकती है, सिर्फ गैमेट्स क्या हो सकते हैं उसके पास एक्स हो सकता है, एक और एक्स। लेकिन फादर के पास स्पर्म है तो वो मैंने बताया कि उनके पास एक्स भी है और वाई भी है। तो अगर मदर से एक एक्स आ गया और फादर से एक एक्स आ गया तो क्या बन गया, एक्स एक्स, तो ये क्या हो जाएगा, गर्ल हो जाएगा। लेकिन मदर से एक एक्स चला गया और फादर से वाई चला गया तो मैंने अभी बताया कि वो क्या हो जाएगा, मेल होएगा या बॉय होएगा। तो इस तरीके से हमारा डिटरमाइन होता है कि वो लड़का होगा कि लड़की होएगी, ठीक है। तो अब हमें क्या पढ़ना है, अब हमें पढ़ना है EVOLUTION। हमने अभी पढ़ लिया कि humanbeings में सेक्स, sexdetermination कैसे होता है। तब EVOLUTION, EVOLUTION एक ऐसा सीक्वेंस है किसका, ग्रेजुअल चेंजेस का, मतलब बोलते हैं धीरे धीरे चेंजेस का, जो कि प्रिमिटिव पहले के ऑर्गेनिज्म से, पहले के ऑर्गेनिज्म से बहुत टाइम से चलते चलते अब एक नई स्पीशीज बना देना, नई स्पीशीज को प्रोड्यूस कर देना, वो हमारा क्या कहलाता है, EVOLUTION। तो ये हो गई हमारी EVOLUTION की क्या है कि एक ऐसा चेंज है जिसमें बहुत टाइम लगता है इसको चेंज आने में। हाँ, पहले प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म से एक नई स्पीशीज क्रिएट कर देना या प्रोड्यूस कर देना, वो हमारा EVOLUTION कहलाता है। अब मतलब एक इसको हम EVOLUTION को देखने के लिए हमारे पास क्या हुआ कि तीन सिचुएशंस हुई जिससे हमें ये पता चलता है कि EVOLUTION कैसे कैसे हो सकता है, कितने टाइप्स का हो सकता है ये। तो सिचुएशन वन क्या है कि मतलब बिटल्स थी, बिटल्स इज छोटे छोटे से कीड़े होते हैं, बिटल्स उनको बोलते हैं। तो वो क्या था, रेड, अगर हम इसकी बात करें group of red and green beetles की, इनकी बात करें, ये सिचुएशन हमारी वन है। तो इसमें क्या हुआ, कलर variation हो रहा है, कलर variation है, एक रेड है तो एक क्या है, ग्रीन है, ठीक है। At the time of reproduction के टाइम पे ये ऐसा variation आ गया। तो जितने भी बिटल, जितने भी बिटल्स जो थे आर रेड एक्सेप्ट, सारी ही रेड थी, सिर्फ एक ही जो है वो ग्रीन बना। रिप्रोडक्शन के टाइम सारी तो रेड बनी, लेकिन एक ही जो है सिंगल क्या बना, ग्रीन बना। तो उससे वो क्या हुआ, जितने भी क्रोज थे, क्रोज कौवा, तो जितने भी क्रो आए उन्होंने मतलब एक ट्री पे थे या लीव्स पे बोलो, ठीक, तो जितने भी थे वो रेड वाले तो अलग से, अब ग्रीन कलर की लीव्स है, ये बिटल्स कहाँ पर है, किसी ट्री पे या लीव्स पे, उन पे हैं, ट्रीज पे। तो क्रो आए, जो रेड कलर थे वो तो अलग से ही दिख रहे हैं, ठीक। तो उनको क्या किया, उनको खा लिया। तो उसकी वजह से क्या हुआ, जो रेड बिटल्स का नंबर था वो क्या हो गया, कम हो गया। क्या हो गया, कम हो गया। कैसी सिचुएशन है इसको दोबारा समझते हैं। देखो एक ट्री है, उसमें बिटल्स हैं, ठीक है। बिटल्स के रिप्रोडक्शन के टाइम क्या हुआ कि आ, आ, सारी ही बिटल्स जो थी वो रेड हुई, लेकिन उसमें से एक जो थी वो ग्रीन हो गई। किसकी वजह से, वेरिएशंस की वजह से, जिसकी वजह से ये दोनों का कलर चेंज हो गया, कलर variation आ गया। सारी तो रेड है लेकिन एक तो क्रो आया, उसने उसको तो आ, कोई ट्री है या लीव्स है तो उसमें से तो उसने ग्रीन रेड वाले को खा लिया, तो उनका नंबर जो है वो कम हो गया। नंबर कम हो गया तो क्या है कि वन बीटल जो एक ग्रीन बची थी उसने अपनी प्रोजेनी बनानी चालू कर दी। तो एक से फिर दो हुई, दो दो ग्रीन से तीन ग्रीन हुई, तो बल्कि ग्रीन तो लीव्स पे ग्रीन बीटल्स हैं, तो क्रोज जो है वो उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, इसलिए उनकी पॉपुलेशन जो है या उनकी प्रोजेनी जो है वो बढ़ती ही जा रही है। तो इसको हम बोल सकते हैं क्यों नहीं खा पा रहे क्रो, ये है कि क्यों नहीं खा पा रहे, तो क्योंकि ग्रीन बुशेज हैं, हाँ ग्रीन लीव्स ग्रीन बुशेज जो हैं उस पे वो कॉमोफ्लेज हो जा रहे हैं। कॉमोफ्लेज का मतलब होता है छिप जाना, हाइड हो जाना, ये होता है। तो ग्रीन वाली तो ग्रीन बुशेज पे जो है वो कॉमोफ्लेज हो जा रही है, इस वजह से क्रो को दिख नहीं रही और वो क्रोज जो है खा नहीं पा रहे हैं उनको। तो ऐसी ऐसी करके नंबर ऑफ ग्रीन बीटल्स जो है वो इंक्रीज हो जाता है कि रेड का कम हो गया, रेड का कम हो गया और ग्रीन का क्या हुआ, इंक्रीज हो गया। तो इससे हमें कंक्लूजन क्या मिला कि ग्रीन बीटल्स जो हैं उनका सर्वाइवल एडवांटेजेस, देखो सर्वाइवल इज जीने के लिए एडवांटेजेस है, या हम ये बोल सकते हैं कि उनको नेचुरल सेलेक्ट, नेचर ने सेलेक्ट कर दिया कि वो जो है वो ग्रीन वाली ग्रीन बुशेस पे नहीं दिखेंगी, ठीक। इस नेचुरल सिलेक्शन इज एग्जर्टेड, ये किसकी वजह से हुआ, क्रोस की वजह से, जिसमें अडेप्टेशन, बिटल्स का अडेप्टेशन वो बैठ फिट बैठ गए, है ना। इस अडेप्टेशन में बिटल्स, ग्रीन बिटल्स जो थी वो फिट बैठ गए इन्वायरमेंट के, इस वजह से वो उनका नंबर जो है प्रोजेनी बढ़ती ही गई। इसमें क्या हुआ, इसमें नेचुरली सिलेक्शन हुआ है, ठीक है ना, नेचर ने ही सेलेक्ट कर लिया कि ग्रीन वाला जो है वो ग्रीन बुशेस पे नहीं, बुशेस पे नहीं दिखेगा। तो दूसरी सिचुएशन क्या थी, इसमें हमें पढ़ेंगे group of red and blue beetles के बारे में। स्टोरी वही है कि ग्रीन बुशेस है, बीटल्स हैं और क्रो आए, क्रोज का है। तो इसमें रिप्रोडक्शन के टाइम पे रेड बीटल्स तो थी, ऑल जो बिटल्स थी वो रेड थी, लेकिन उसमें से एक जो थी वो ब्लू बन गई। जैसे मैंने बताया पहले में, पहली सिचुएशन में ग्रीन था लेकिन इस पे ब्लू हो गया, ये भी पॉसिबिलिटी है, सिचुएशन है कि ब्लू हो गया। तो नंबर ऑफ रेड बीटल्स तो इंक्रीज होता जा रहा है क्योंकि वो बहुत सारे हैं तो वो रिप्रोड्यूस कर करके उनका नंबर इंक्रीज होता जा रहा है। लेकिन जो एक ब्लू बीटल्स थी वो रिप्रोड्यूस कर रही है और number of blue, number of blue also beetles also increases. तो जितना भी ब्लू वाले का है वो भी इंक्रीज होता जा रहा है धीरे धीरे करके। तो क्या हुआ, क्रोज ने, क्रो जो है वो दोनों को देख पा रहा है, है ना, क्रो जो है वो दोनों को देख पा रहा है, ग्रीन को भी मतलब रेड को भी देख पा रहा है और ब्लू को भी देख पा रहा है। तो रेड बीटल्स जो है वो तो खा, क्रोज खा लेते हैं, ठीक है, तो उनका नंबर कम हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। लेकिन रेड बीटल्स जो है वो तब भी ज्यादा थी ब्लू वाले से, क्योंकि ब्लू तो सिर्फ एक ही था ना, तो रेड वाली को भी खाया जा रहा है, क्रो जो है वो रेड को भी खा रहे हैं, ब्लू को भी खा रहे हैं, क्योंकि दोनों ही उनको दिख रही हैं। तो फिर क्या हो रहा है कि तब भी उनको खाने के बाद भी क्या हो रहा है कि रेड वाले का नंबर ज्यादा है as compare to blue one से। तो सडनली क्या होता है, एलिफेंट आता है एक और उनके उ-, उसके ऊपर, उस बुशेस के ऊपर पैर रख देता है, ठीक है, स्टैंप कर देता है। तो उसकी वजह से क्या हुआ, अगर ऐसा हो जाए तो आया और उसने क्या, एलिफेंट ने क्या करा कि उसको रख, पैर रख दिया, तो जितनी नाउ बिटल्स आर, जितनी रेड वाली जो थी बिटल्स, मान लो ऐसा था, ठीक है, इतने में उसने, इतने में रेड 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 था, ठीक, और इतने वाले में ब्लू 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 वाली बीटल्स थी। तो एक एलिफेंट आया, उसने क्या किया, इतने में अपना पैर रख दिया, तो सारी की सारी जो है रेड वाली, अ, बीटल्स जो है वो मर गई। तो अब सिर्फ क्या बची, ब्लू वाली बची, ठीक। तो इससे कंक्लूजन क्या निकाल, निकला कि ब्लू बीटल्स जो हैं डिड नॉट गेट सर्वाइव, उनको कोई एडवांस, सर्वाइवल एडवांटेजेस नहीं मिला, लेकिन एक एक्सीडेंटली एलिफेंट आया, उसने एक बहुत बड़ा सा मेजर हवॉक कर दिया, जिसमें क्या हुआ, बीटल की पॉपुलेशन को अफेक्ट हुआ। नहीं तो अगर ऐसा नहीं होता तो रेड वाली का नंबर हमें ज्यादा ही रहता, है ना। अब इससे हमें ये भी कंक्लूड कर सकते हैं कि accident can change the frequency of, accident जो है वो फ्रीक्वेंसी को, इस जीन्स की फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकता है, तब भी जब उनका एडवा-, सर्वाइवल एडवांटेजेस नहीं है उनके पास, तब भी, मतलब ब्लू वाले के पास कोई एडवांटेजेस नहीं था, कोई नंबर ज्यादा नहीं था, लेकिन तब भी वो ज्यादा हो गए, रेड वाले सारे खत्म हो गए। क्यों? क्योंकि एक सडन एक्सीडेंट हो गया, उस वजह से उनके पास कोई एडवांटेज, सर्वाइवल एडवांटेजेस नहीं था।
इस वजह से दिस इज कॉल्ड, इसको हम क्या बोलते हैं, ऐसा जिसमें फ्रीक्वेंसी कुछ जीन्स की चेंज हो जाती हैं कुछ एक्सीडेंट के जरिए, उसको हम बोलते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट। इसको हम क्या बोलते हैं, जेनेटिक ड्रिफ्ट, जो कि क्या कॉज करता है, वेरिएशंस में variation लेके आता है। ठीक है, ये तो हो गई, हमने पढ़ लिया कि जेनेटिक ड्रिफ्ट कैसे हो गया, या हमने ये भी पढ़ लिया कि किस वजह से हो रहा था, यहाँ पर उनको नेचुरल ने सेलेक्ट, नेचर ने सेलेक्ट कर दिया था। ठीक है, अब हमारे पास सिचुएशन थ्री है कि अब जिसमें हम पढ़ेंगे, पढ़ेंगे group of red beetles and bushes के बारे में। तो इसमें क्या हुआ था, रेड बीटल्स का ग्रुप था, ठीक है, वो अपने बुशेस पे या जहाँ भी रहते थे वो वहां पर रह रहे थे। तो जिस पेड़ पे रह रहे थे या जिस बुशेस पे वो रहते, उस प्लांट को क्या हो गया, बीमारी हो गई, कोई डिजीज हो गया, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हुआ, जितना उनका बीटल्स का वेट होना था वो घट के वो कम हो गया। क्यों? क्योंकि प्लांट्स जो है उसको डिजीज हो गया, तो वो नरिशमेंट उन बीटल्स को उतना नहीं, सफिशिएंट नरिशमेंट नहीं दे पा रहा था, तो उसकी वजह से क्या हुआ, बीटल्स का वेट जो है वो डिक्रीज कर गया। तो जैसे ही नंबर ऑफ बीटल्स कैप्ट, फिर वो उस वजह से क्या हुआ, उनका नंबर भी कम होता गया। तो फिर कुछ टाइम बाद क्या हुआ, प्लांट की डिजीज जो है वो एलिमिनेट मतलब खत्म हो गया। तो फिर से क्या हुआ, नंबर एंड एवरेज वेट फिर से वो वापस इंक्रीज हो गया, क्योंकि उस प्लांट को पहले स्टार्टिंग स्टार्टिंग में कोई बीमारी थी तो इसकी वजह से वो प्रॉपर नरिशमेंट नहीं दे पा रहा था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि कुछ टाइम बाद वो डिजीज खत्म हो गई, तो फिर से वापस से वो प्लांट हेल्दी हो गया और फिर से ही वो बीटल्स का नरिशमेंट पूरा हो गया। इससे हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि कोई भी जेनेटिक चेंज नहीं आया है, है ना, कोई भी जेनेटिक चेंज नहीं हुआ पॉपुलेशन में, गेट्स अफेक्टेड, मतलब कोई भी जेनेटिक चेंज नहीं आया पॉपुलेशन में, गेट्स अफेक्टेड बहुत छोटे शॉर्ट ड्यूरेशन टाइम के लिए ही हुआ था। क्यों? क्योंकि उसमें इन्वायरमेंटल चेंज की वजह से, अब डिजीज लगना तो इन्वायरमेंटल चेंज की वजह से हुआ है, उसकी कोई जेनेटिकली बीमारी नहीं हुई थी, जो कि वो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए था। तो ये उसका फिगर है जो NCERT में दिया है। इसमें देखो देखा रखा है कि ग्रुप है, उसमें से एक जो है ये वाली जो है, एक मिनट मैं अगर ब्लू से करूं तो ये ग्रीन वाली जो है वो अपने आप ही वो हो गई, एक हो गई। फिर उसने अपना अपना क्रोज जो आके उसको खा रहे थे, क्योंकि ग्रीन बैकग्राउंड में है तो वो कॉमोफ्लेज हो जा रहे थे, छिप जा रहे थे, तो वो रेड रेड को खा के उसकी पॉपुलेशन कम कर दे रहे थे। तो उसकी वजह से क्या हुआ, ग्रीन ग्रीन ही बचा और ये ग्रीन सरवाइव कर गया। इसको क्या मिल गया, नेचर, नेचर ने सेलेक्ट कर दिया। किस, किसके द्वारा हो पाया? क्रोज के द्वारा। अब दूसरे सिचुएशन में ये थी कि रेड रेड वाले हैं, उसमें से एक ब्लू था, तो क्या हुआ, इस साइड जो है वो सारे ही देखो रेड रेड थे, तो एक एलिफेंट का आया, उसने क्या कर दिया, एक्सीडेंटली उसने वो रख दिया, तो सिर्फ ये तीन ब्लू बीटल्स बची, जिसकी वजह से आपने उन्होंने रिप्रोडक्ट कर करके अपनी प्रोजेनी बना के वो कर लिया। इसमें क्या हुआ, इसमें एक्सीडेंटली चेंज आ गया है ना, एक्सीडेंट की वजह से वो सरवाइव कर पाए। तीसरे में क्या था, इसमें रेड बीटल्स थी, अब जिस अडेप्टेशन पे थी या जिस बुशेस पे थी उसको बीमारी हो गई, डिजीज हो गया, तो उसकी वजह से उनका वेट भी कम हो गया, लेकिन फिर कुछ टाइम के बाद वो वापस से नॉर्मल हो गए, नॉर्मल। तो ये क्या हुआ, शॉर्ट ड्यूरेशन के, शॉर्ट टाइम के लिए हुआ, शॉर्ट टाइम के लिए हुआ। तो इससे हमें ये पता चलता है कि इन तीनों सिचुएशन से हमें ये हुआ है कि कैसे कैसे EVOLUTION आ रहा है, है ना, कि स्टार्टिंग में वो नेचर ने सेलेक्ट कर लिया हो सकता है, या नेचर ने सेलेक्ट करा, या एक्सीडेंटली वो चेंज आ गया उस variation में, ताकि वो नई स्पीशीज, मैंने बताया ना EVOLUTION क्या है, जिसमें नई स्पीशीज प्रोड्यूस होती हैं उसको हम EVOLUTION कहते हैं। तो इसी नई स्पीशीज क्या मतलब उससे क्या ग्रीन का या ब्लू का कोई चांसेस नहीं था, लेकिन तब भी वो सरवाइव कर पा रहे हैं। तो इस हिसाब से इन तीनों के वजह से EVOLUTION हो पाया। ये सिचुएशंस थी कि ऐसा ऐसा हुआ। अब thank you so much for listening me, hopefully you like it. तब तक के लिए जल्दी नई वीडियो बनेगी इसके आगे की चैप्टर की, तब तक के लिए बाय बाय।